नमस्कार, YouTube channel ANUNIVERSE 22 में आपका स्वागत है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन और जानकारी समय-समय पर मिलती रहे। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग, इसको GTAW भी कहते हैं, और इस वेल्डिंग का दूसरा नाम है TIG welding, tungsten inert gas welding. इस वेल्डिंग की जो इंट्रोडक्शन है इंडस्ट्री में, इसको 1940 के दशक में इसको यूज़ किया गया था और इसको स्पेशली एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम अलॉय की वेल्डिंग के लिए यूज़ किया गया था उस दौर, उस दौरान। लेकिन बाद में जैसे जैसे एडवांसमेंट हुई, इस वेल्डिंग को सभी मेटल्स की वेल्डिंग के लिए यूज किया जाने लगा। और इस वेल्डिंग की खास बात ये है कि इसके अंदर जो इलेक्ट्रोड यूज़ करते हैं वो टंगस्टन का बना होता है और जो एक नॉन कंज्यूमेबल मटेरियल है और उसके चारों तरफ एक सील्डिंग गैस का जो इन्वेल्प है वो बना रहता है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कि इस वेल्डिंग में हमें क्या-क्या इक्विपमेंट्स की ज़रूरत है, और आज आप इस वीडियो में कुछ ऐसी रोचक चीज़ें TIG WELDING के बारे में जानेंगे जिनके बारे में आपको शायद ही पता हो। तो मैं सबसे पहले बात करूंगा इस वेल्डिंग के इक्विपमेंट्स क्या-क्या हैं। इसमें हमें दो वर्क पीस चाहिए जिनको हमें ज्वाइन करना है। ये फिलर मेटल की रिक्वायरमेंट है। दूसरी बात, इसमें टॉर्च लगा होता है और टॉर्च के अंदर इलेक्ट्रोड होता है। ये फुट पैडल है और ये पावर सोर्स है। पावर सोर्स आपका एसी भी हो सकता है और डीसी भी हो सकता है। यहाँ पे ये INERT GAS सप्लाई का सिलेंडर है, इसमें आर्गन, हीलियम जो इनर्ट गैसेस हैं वो भरी होती हैं। और यहाँ पे ये प्रेशर गेज है और यहाँ फ्लो मीटर लगा हुआ है। और इस पावर सोर्स से ये सारी जितनी भी कनेक्टिविटी हैं, जैसे ये लीड है, इस लीड से आपका इलेक्ट्रोड, लीड और वाटर दोनों जा रहे हैं। इसके थ्रू गैस की सप्लाई है टॉर्च में। और यहाँ पे जो वर्क लीड लगा हुआ है, क्योंकि हमारे पास दो पोलैरिटी होती है नॉर्मली, एक स्ट्रेट पोलैरिटी होती है, रिवर्स पोलैरिटी होती है। जो स्ट्रेट पोलैरिटी होती है उसमें इलेक्ट्रोड नेगेटिव होता है और वर्क पीस पॉजिटिव होता है। और जो रिवर्स पोलैरिटी होती है उसमें इलेक्ट्रोड पॉजिटिव होता है और वर्क पीस नेगेटिव होता है। तो वो डिपेंड करता है कि जैसा हमारा मटेरियल है उसके बेस पे ही हम जो पोलैरिटी है उसको देखते हैं। और यहाँ से फुट पैडल की जो कनेक्टिविटी है वो भी यहाँ पे है। फुट पैडल का मेनली क्या है कि अगर हमें वेल्डिंग करंट को रेगुलेट करना है और कूलिंग वाटर सर्किट को मेंटेन करना है वो फुट पैडल से कर सकते हैं। लेकिन आजकल क्या है कि एक स्विच लगा होता है टॉर्च के अंदर, वहीं से ये सारी चीज़ कंट्रोल हो जाती है, तो उस केस में फुट पैडल का यूज़ नहीं करते।
और यहाँ पे जो वाटर हमारा जा रहा था, यहाँ से वाटर की रिटर्न पाथ भी हमें नज़र आ रहा है, जो वाटर टैंक में आएगा और वाटर पंप की हेल्प से वापस फिर वो यहाँ पे आएगा और यहाँ से फिर फर्दर वो हमारा टॉर्च की तरफ जाएगा। तो ये इसमें मेन इक्विपमेंट्स हैं। तो इसके अंदर मैं बात करूँगा कि इस वेल्डिंग के अंदर जो प्रोसेसेस हैं वो क्या होती हैं और क्या इलेक्ट्रोड है, कैसे इसकी वर्किंग है। तो मैं शुरू करता हूँ। सबसे पहले मैं करूँगा सील्डिंग गैस से। सील्डिंग गैस का मेनली जो यूज़ करते हैं हम, उसका यूज़ इसलिए करते हैं कि जो वेल्ड हमारा होता है, जिसको वेल्ड बीड बोलते हैं, जो वेल्ड बीड है उसको प्रोटेक्ट कर सके हम, जो एटमॉस्फेरिक जो ऑक्सीजन होती है या वाटर वेपर्स होते हैं उनसे बचा जा सके। तो सील्डिंग गैस है, नॉर्मली आप आर्गन और हीलियम का यूज़ करते हैं, लेकिन इनके जो मिक्सचर हैं उनको भी यूज़ किया जाता है। तो मैं बात करूंगा कि अगर हाइड्रोजन गैस, नाइट्रोजन, तो इनको भी कुछ अमाउंट में इनको ऐड किया जाता है आर्गन और हीलियम के साथ। और बेसिकली जो सील्डिंग गैस की जो सिलेक्शन है वो डिपेंड करती है कि किस मटेरियल को वेल्ड करना है। जैसे मैं बात करूँ अगर माइल्ड स्टील को वेल्ड करना है और उसकी थिकनेस तीन एम एम तक है तो आर्गन का यूज़ करते हैं। अगर वो थिक मटेरियल है, थिक माइल्ड स्टील है, तो आर्गन और हीलियम का मिक्सचर ज़्यादा हमारे लिए सेटिस्फैक्ट्री रहता है। और अगर पाइप होता है माइल्ड स्टील का तो उसमें भी आर्गन का यूज़ करते हैं। और जैसे मैं बात करूँ स्टेनलेस स्टील है, उसके लिए आर्गन का यूज़ करेंगे, लेकिन अगर इसका अलॉय है, स्टेनलेस स्टील का अलॉय है, तो आर्गन या हीलियम में 25% हाइड्रोजन को मिक्स करते हैं, जिससे क्या होगा कि जो आर्क की जो वोल्टेज है वो बढ़ जाती है और जो आर्क हमें मिलेगी वो काफ़ी हॉट मिलेगी। और जो हाई वोल्टेज और थिक मटेरियल की वेल्डिंग के लिए प्रेफर की जाती है हीलियम। और दूसरी बात, अगर सील्डिंग गैस में हाइड्रोजन मिक्स है तब एल्यूमिनियम, कॉपर और मैग्नीशियम अलॉय की वेल्डिंग में वेल्ड क्वालिटी के लिए ये हानिकारक होता है। So argon, argon helium mixture बहुत बढ़िया है कुछ प्रोडक्शन एप्लीकेशन के लिए, जैसे जेट इंजन है, फूड और केमिकल हैंडलिंग इक्विपमेंट्स हैं, तो इनके लिए इनका जो मिक्सचर है काफ़ी बढ़िया है। और आर्गन अगर हमें मैनुअल TIG WELDING करनी है उसके लिए सूटेबल रहता है, जैसे कॉपर है, निकल है, कॉपर निकल अलॉय के थिन सेक्शन है, उसके लिए बढ़िया रहता है। लेकिन अगर हैवी सेक्शन हमारे पास है तो हैवी सेक्शन के लिए हीलियम को रिकमेंड किया जाता है, क्योंकि जो हीलियम है उसकी वजह से हाई आर्क वोल्टेज होती है और ज़्यादा ARC WELDING प्रोवाइड की जाती है। जो हॉट आर्क है, आर्क हमारी काफ़ी ज़्यादा हॉट होती है इन केस ऑफ हीलियम। दूसरी बात, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा है और हाई कंडक्टिविटी मेटल के लिए इसको यूज़ किया जाता है। टाइटेनियम अगर करना है वेल्ड, उसके लिए आर्गन का यूज़ करते हैं, लेकिन तीन एम एम थिकनेस तक। ज़्यादा थिकनेस है तो हीलियम का यूज़ करेंगे।
उसके बाद मैं चलता हूँ इलेक्ट्रोड पर। इलेक्ट्रोड क्या है कि वो टंगस्टन का बना होता है और टंगस्टन का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 3410 डिग्री सेल्सियस होता है। और इसकी प्रॉपर्टी क्या है टंगस्टन की कि हाई मेल्टिंग पॉइंट है, लो इलेक्ट्रिक RESISTANCE है और गुड हीट कंडक्टिविटी है इसके अंदर, और ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को वेरी ईजिली एमिट करने की इसकी एबिलिटी है। नॉर्मली क्या होता है कि चार टाइप की इलेक्ट्रोड होती हैं। एक होती है प्योर टंगस्टन और उसका जो टिप का कलर है वो ग्रीन होता है और इसमें 99.5% टंगस्टन होती है और ये कम कॉस्टली होती है। और दूसरा है कि इसकी जो करंट कैरिंग कैपेसिटी है एसी के साथ बहुत कम है और कंटामिनेशन इसमें ज़्यादा है। दूसरा टाइप है थ्योरेटेड टंगस्टन इलेक्ट्रोड। ये दो टाइप की होती हैं। एक होता है जिसमें जो थोरियम है 0.8 से 1.2% हो और इसकी हाई करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है, बेटर इलेक्ट्रॉन एमिसिविटी इसकी है, इसकी लाइफ भी अच्छी है। दूसरा ग्रेटर RESISTANCE है कंटामिनेशन के लिए और ईजिली आर्क इनिशिएट हो जाता है और आर्क स्टेबिलिटी भी इसकी काफ़ी अच्छी है और इसकी टिप का जो कलर है वो येलो होता है। दूसरा है थ्योरेटेड टंगस्टन इलेक्ट्रोड जिसमें थोरियम की मात्रा 1.7 से 2.2% होती है और उसका टिप का कलर रेड होता है। और जो फोर्थ टाइप है इलेक्ट्रोड की वो जिरकोनेटेड इलेक्ट्रोड है। इसमें इलेक्ट्रोड की जो प्रॉपर्टी है प्योर टंगस्टन इलेक्ट्रोड थ्योरेटेड टंगस्टन इलेक्ट्रोड के बीच में होती है, लेकिन ये बेटर परफॉर्मेंस देती है एसी के साथ और काफ़ी इजी आर्क इनिशिएशन है। और जो इलेक्ट्रोड का जो साइज है वो डिपेंड करता है कि मैग्नीट्यूड कितना है करंट का, मटेरियल किस टाइप का वेल्ड करना है और किस टाइप की वेल्डिंग प्रोसेस है। और जो इलेक्ट्रोड का डाया है वो 0.5 से 6.4 एम एम तक होता है और जो लेंथ होती है वो 75 से 610 एम एम के बीच में होती है। अगर ज़्यादा करंट है और स्मॉल डाया है इलेक्ट्रोड का, उसकी वजह से टंगस्टन का इरोजन हो जाता है और जो टंगस्टन है वो वेल्ड मेटल में इंक्लूड हो जाता है। लेकिन अगर करंट कम है और इलेक्ट्रोड का डाया ज़्यादा है तब आर्क इलेक्ट्रोड की टिप पर अनियंत्रित रूप से घूमती रहती है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। तो इसलिए कि हमें जो हमारा जो मिडिल पोर्शन है, जो मिडिल करंट है और जो प्रेफरेबल है उसको ही यूज़ करना चाहिए। तो उसके बाद क्या है कि यहाँ फिलर मेटल का हम यूज़ करते हैं इस वेल्डिंग के अंदर। जो फिलर मेटल है, अगर सीट मेटल को वेल्ड करना है तो फिलर मेटल को हम यूज़ नहीं करते, लेकिन ज़्यादातर फिलर मेटल की ज़रूरत पड़ती है। और जो फिलर मेटल है इसकी जो कंपोजिशन है जिस मटेरियल को वेल्ड करना है उस पर ही डिपेंड करती है। और जो फिलर मेटल का डायामीटर है वो बेस मेटल की थिकनेस पर डिपेंड करता है। और फिलर मेटल को वेल्ड पूल में मैनुअली ऐड करते हैं, लेकिन कई बार इसको ऑटोमेटिकली फीडिंग भी दी जाती है।
उसके बाद क्या है कि जो वायर होती है हमारी, जो वायर इलेक्ट्रोड होती है, उसको कैसे कंट्रोल करते हैं, उसके लिए तीन चीज़ें होती हैं। एक तो वायर फीड मैकेनिज्म है, उसमें क्या है कि वायर ड्राइव मैकेनिज्म होता है जो एक मोटर से उसको कंट्रोल करते हैं। जो रोल होता है, जिस रोल पे इलेक्ट्रोड लगा होता है, उसको जो वायर को पुश करता है उसको हम एक वायर ड्राइव मैकेनिज्म से करते हैं। इसकी स्पीड कंट्रोल के लिए कांस्टेंट स्पीड गवर्नर लगा होता है और एक वहाँ पे एडजस्टेबल वायर गाइड होती है जो अटैच होती है वेल्डिंग हेड के साथ, ताकि जो टंगस्टन इलेक्ट्रोड है, वर्क सरफेस है और ज्वाइंट सिम के साथ करंट की पोजीशन और एंगल की अप्रोच को मेंटेन किया जा सके। और उसके बाद है कि इस वेल्डिंग को हम एसी और डीसी दोनों पे यूज़ कर सकते हैं। अगर डीसी पे कर रहे हैं तो इलेक्ट्रोड हमारा नेगेटिव है, लेकिन अगर एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम को हमें करना है तो इलेक्ट्रोड को पॉजिटिव रखेंगे। वो मैं बात कर ही चुका हूँ कि टंगस्टन इलेक्ट्रोड का डायामीटर कितना होता है, लेकिन इसमें जो करंट कैरिंग कैपेसिटी है वो पाँच से छः सौ पचास एम्पियर के बीच में वेरी करती है। उसके बाद अगर हमें mild steel, stainless steel, copper और टाइटेनियम को वेल्ड करना है तो हम डायरेक्ट करंट स्ट्रेट पोलैरिटी का यूज़ करते हैं। लेकिन अगर हमें वेल्डिंग करनी है एल्यूमिनियम की, हेविली ऑक्सीडाइज्ड एल्यूमिनियम कास्टिंग की, तब हम रिवर्स पोलैरिटी का यूज़ करते हैं। तो उसके बाद क्या है कि ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली। इस वेल्डिंग के कुछ एडवांटेज भी हैं कि इसमें किसी भी फ्लक्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो दूसरा है कि इसमें जो आर्क की विजिबिलिटी है काफ़ी अच्छी है, बेटर कंट्रोल है और इसको आप सभी पोजीशन में वेल्ड कर सकते हैं। और स्पेशली थिन मटेरियल में इसकी जो क्वालिटी है वेल्डिंग की बहुत अच्छी है और इसका जो हीट इफेक्टेड जोन है वो भी कम है। और अगर मैं इसकी एप्लीकेशंस की बात करूं, इस वेल्डिंग को normally aluminium, magnesium, stainless steel, copper, nimonic, Monel, Inconel, brass, bronze, tungsten, silver, molybdenum और टाइटेनियम मटेरियल के लिए वेल्डिंग के लिए इसको यूज़ किया जाता है। और थिन सेक्शन और सीट मेटल की वेल्डिंग में काफ़ी अच्छी है। और स्पेशली जो इस वेल्डिंग की एप्लीकेशन है एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री में, केमिकल प्लांट में, न्यूक्लियर प्लांट रिफ्रैक्टरीज में इसका यूज़ करते हैं। लेकिन इसके साथ इसकी कुछ डिसएडवांटेज भी हैं, क्योंकि जो टंगस्टन है अगर वो वेल्ड पूल में ट्रांसफ़र हो जाए तो वो उसको कंटेमिनेट कर देती है। और दूसरी बात, अगर फिलर रोड का जो एंड है बाई चांस वो INERT GAS सील्ड में आ जाए तो वेल्ड पूल पे वो कंटेमिनेशन कर देता है। लेकिन इसकी जो इक्विपमेंट्स की कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है अगर हम सील्डिंग मेटल ARC WELDING से कंपैरिजन करें।
और दूसरी बात, इसमें जो इलेक्ट्रोड है वो नॉन कंज्यूमेबल है, जिसकी वजह से हमें अलग से फिलर रोड की ज़रूरत पड़ती है और जिससे क्या है कि जो वेल्डिंग स्पीड है वो हमारी कम हो जाती है। सो फ्रेंड्स, आज हम जो बात की है इसमें क्या है कि जो आर्क हम एस्टेब्लिश करते हैं टंगस्टन इलेक्ट्रोड और जॉब के बीच में, और साथ में एक फिलर रोड का यूज़ करते हैं जिसको सेपरेटली हमें हेल्ड करना पड़ता है। अगर मैं इसकी वर्किंग की बात करूं, थोड़ा सा वर्किंग के बारे में डिस्कस करूं कि एक नॉन कंज्यूमेबल टंगस्टन इलेक्ट्रोड है जो एक होल्डर में लगा होता है, और इसमें क्या है कि जो वेल्डिंग ऑपरेशन हम करते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं, जो इलेक्ट्रोड है उसको स्ट्राइक करते हैं वर्क पीस के साथ या स्क्रैप करते हैं किसी भी मेटल टंगस्टन पीस पे, ताकि हमें हाई फ्रिक्वेंसी यूनिट मिल सके। स्ट्राइक करने के बाद क्या है कि जब वेल्डिंग हम शुरू करते हैं तो यहाँ वेल्ड पूल हमारा क्रिएट हो जाता है, और जो वेल्डिंग टॉर्च है और जो फिलर मेटल है उनको हम वेल्डिंग टॉर्च को 70 से 80 डिग्री पे एंगल पे हेल्ड करते हैं और फिलर मेटल को 10 से 20 डिग्री पे हेल्ड करते हैं, और जो एंगल होता है हमारा वर्क पीस के रिस्पेक्ट में होता है। और जो हीटेड एंड होता है फिलर रोड का और, और इलेक्ट्रोड दोनों को हम INERT GAS सील्ड के अंदर रखते हैं जब तक हमारा जो वेल्ड पूल है वो सॉलिडिफाइड ना हो जाए। और सबसे बड़ी बात कि इसको एसी और डीसी पे दोनों पे यूज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज हमने डिस्कस किया TIG WELDING के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और ANUNIVERSE22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day.